घर के किचन से निकलने वाला वेस्ट मटेरियल जिसे हम कचरा समझकर फेंक देते हैं, अब इस कचरे को संभाल कर रखिए। इसी कचरे से आप खाद बना सकते हैं और अपने घर के गार्डन या पौधों में इसका उपयोग कर सकते हैं। तो कैसे ये खाद बनाई जा सकती है, देखिए वीडियो।
घर से निकलने वाले गीले कचरे से जैसे किचन का जो वेस्ट होता है, सब्ज़ी की कतरन हो गई, चाय पत्ती हो गई, राख हो गई है और फल के छिलके जो निकलते हैं, उससे home composting विधि के माध्यम से घर पे ही खाद बनाई जा सकती है। जैसे कि हम लोग घर पे कोई पुराना मटका हो, उसमें चारों तरफ तीन से चार छेद कर दें और उसमें जो अपने घर से निकलने वाला कंपोस्ट खाद बनाने के लिए जो गीला कचरा होता है, जो किचन वाला वेस्ट होता है, वो हम लोग उसमें डाल के और उसको गलाने के लिए माइक्रोन और दही दो से चार चम्मच हम लोग उसमें सड़ाने के लिए, बैक्टीरिया पैदा करने के लिए डालकर कंटिन्यू ये प्रोसेस कर सकते हैं। जब तक हम लोगों का वो मटका पूर्ण रूप से भर नहीं जाता, जब तक हम लोगों को डेली उस उस, उसी गीले कचरे को उसमें डालते रहना है। साथ ही हम लोगों को समय समय पर डंडे के माध्यम से उसको उलट पलट भी करते रहना है, ताकि कचरा ऊपर नीचे हो सके। जब पूर्ण रूप से मटका भर जाता है तो अट्ठाईस से तीस दिन में उसमें खाद की प्रोसेसिंग होती है। अट्ठाईस से तीस दिन बाद खाद का निर्माण होता है, जिसका उपयोग हम लोग हमारे घर पे गमलों में लगे हुए पौधों में कर सकते हैं और छोटा मोटा यदि गार्डन वगैरह निर्माण किया है अपने घर के आसपास तो उसमें उसका उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि हमारे कचरे की मात्रा भी कम होगी, कचरा का पुनः उपयोग भी हो जाएगा और कचरा भी शहर में कम होगा।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।